Hello friends, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं मात्र दो से तीन चीज़ों से बनने वाला एकदम नया और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी नाश्ता। आप इस नाश्ते को एक बार बनाकर खाएंगे तो बार बार बनाना चाहेंगे। खाने में यह बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी है और बनाना भी इसे बहुत ही आसान है। तो चलिए फ्रेंड, बिना किसी देरी के फटाफट से इस नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लें। साथ में जो घंटी आती है उसे भी ज़रूर प्रेस कर दें ताकि हमारे चैनल पर जब भी नई वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन यानी कि मैसेज आपको मिल सके और आप फटाफट से वीडियो को वॉच कर सकें। तो चलिए फ्रेंड, बिना किसी देरी के फटाफट से इस चटपटे से नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होगी सूजी। तो यहाँ पर हमने एक कप जितनी सूजी ली है। तो सूजी आप मोटी या महीन कोई भी दाने के इस्तेमाल कर सकते हैं, जो भी आपके घर में ईजिली अवेलेबल हो। तो सबसे पहले अपनी सूजी को हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर देंगे। इसके बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई कप जितनी फ्रेश दही। तो मेक श्योर कीजिएगा कि फ्रेश थिक दही का इस्तेमाल करें, इससे आपका जो नाश्ता होगा वो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा। आप चाहें तो दही की जगह पर मट्ठे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो पानी आपको धीरे धीरे करके डालना है ताकि आपको पता चल सके कि सूजी कितना ज़्यादा पानी ऑब्जॉर्ब कर रही है। तो देखिए यहाँ पर हमने आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा पानी इसमें ऐड कर दिया है। तो इसे अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो पानी आप अपनी सूजी के अकॉर्डिंग ही डालिएगा, जितनी ज़्यादा मोटी आपकी सूजी होगी उतना ज़्यादा पानी ऑब्जॉर्ब करेगी। तो यहाँ पे देखिए कुछ इस तरह का क्रीमी आपको बैटर तैयार करना है। तो इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब इस बैटर को हम दो से तीन मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देंगे, तब तक कि अपनी हम चटनी की तैयारी कर लेंगे। तो फ्रेंड, चटनी बनाने के लिए सबसे पहले एक जार में हम डालेंगे चार से पाँच कलियाँ लहसुन की। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो आप लहसुन को स्किप कर सकते हैं। इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक गांठ अदरक का टुकड़ा, तीन से चार हम हरी मिर्च ऐड करेंगे। इसमें हरी मिर्च आप अपने स्पाइस के अकॉर्डिंग ही डालिएगा। इसके बाद हम इसमें डालेंगे तीन से चार रफली चॉप किए हुए टमाटर। इससे हमारी जो चटनी होगी वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो यहाँ पर हम टमाटो वाली चटनी बना रहे हैं, तो इसके अंदर आपको पानी वगैरह डालना नहीं है, इसी तरह से आपको इसे पीस लेना है। तो चलिए फटाफट से इसे हम पीस लेते हैं। तो देखिए हमारी चटनी का ये पेस्ट बनकर रेडी हो चुका है। आप चाहें तो इसे ऐसे भी खा सकते हैं, ऐसे भी ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है, लेकिन इसे हम थोड़ा सा अलग ट्विस्ट देंगे। इससे हमारी जो चटनी होगी वो बहुत समय तक चलेगी। तो सबसे पहले कढ़ाई में हम डालेंगे दो से तीन चम्मच के करीब तेल और तेल को हम अच्छे से गर्म होने देंगे। जैसे ही हमारा तेल गर्म हो जाएगा हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच जितना साबुत जीरा और आधा छोटा चम्मच जितना हम इसमें ऐड करेंगे राई। दोनों ही चीज़ों को हम अच्छे से चटकने देंगे। उसके बाद अपनी तैयार की चटनी के पेस्ट को हम इसमें ऐड कर देंगे और इसके साथ ही हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे ताकि हमारी जो चटनी है वो अच्छे से कुक हो जाए और ये बिल्कुल भी जले नहीं। तो बस थोड़ा सा पानी आपको डालना है, तकरीबन एक चौथाई कप जितना, और इसे डालकर आपको इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो अब इसे हम अच्छे से बॉयल आने देंगे। तो इस चटनी को हम तब तक पकाएंगे जब तक कि इसका अंदर का जितना भी पानी है वो अच्छे से पक नहीं जाता और हमारी जो चटनी है वो अच्छे से ऑयल को सेपरेट नहीं कर देती। तो दो से तीन मिनट के लिए हम इसे अच्छे से उबलने देंगे।
और जब ये पानी अच्छे से सोख हो जाएगा तब हम इसे बराबर चलाते हुए अच्छे से भूनेंगे ताकि ऑयल अच्छे से सेपरेट हो जाए। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच जितना काश्मीरी लाल मिर्च। इससे हमारी चटनी में बहुत ही अच्छा सा कलर आएगा। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक और नमक डालने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा मैगी मसाला। इससे हमारी चटनी का जो टेस्ट होता है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। एक बार इस तरह से चटनी भी बनाकर देखिएगा। तो सारी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे और इसे हम एक से दो मिनट के लिए और अच्छे से भून लेंगे। जैसे ही हमारी जो चटनी होगी वो ऑयल सेपरेट करने लगेगी तो ये साइन है कि हमारी जो चटनी है वो अच्छे से कुक हो चुकी है। तो अब इस टाइम पर अपनी गैस की फ्लेम को आप बंद कर देंगे और इस चटनी को हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट भी कर सकते हैं। तो अब चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप पर। तो फ्रेंड, अब अपने नाश्ते को बनाने के लिए हम एक मिक्सचर तैयार करेंगे, जिसके लिए हम एक जार ले लेंगे और इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ी सी गाजर। तो गाजर को आपको इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर देना है ताकि इसे पीसने में आसानी हो। तो गाजर डालने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी प्याज। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो आप प्याज को स्किप कर सकते हैं। तो प्याज हमने दो मीडियम साइज़ की डाली है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे चार से पाँच हरी मिर्च। हरी मिर्च आप अपने स्पाइस के अकॉर्डिंग डालिएगा। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे एक गांठ अदरक का टुकड़ा और तीन से चार कलियाँ हम इसमें ऐड करेंगे लहसुन की। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो आप लहसुन को स्किप कर सकते हैं। इन सभी चीज़ों को ऐड करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी फ्रेश करी लीफ। इसे भी हम इसमें डालकर अच्छे से पीस लेंगे। तो इसमें आपको पानी वगैरह कुछ भी ऐड नहीं करना है, इसे आपको ड्राईली पीस लेना है। तो चलिए फटाफट से इसे हम पीस लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमारी सब्जियों का ये मिक्सचर बनकर तैयार हो चुका है। तो इसी तरह से दरदरा सा आपको इसे कूटना है, बहुत ज़्यादा महीन नहीं करना है, एकदम पेस्ट नहीं बनाना है। तो इसी तरह से अगर चॉप करेंगे तो सारी सब्जियों का टेस्ट भी बहुत ही ज़्यादा अच्छे से आएगा नाश्ते में। तो सब्जियाँ हमने अच्छे से चॉप कर ली हैं। तो अब फटाफट से अपने बैटर को हम चेक कर लेंगे। तो देखिए हमारा ये बैटर काफ़ी अच्छे से फूल गया है और इसने सारे पानी को अब्जॉर्ब कर लिया है। तो अब हमने जो अपनी सब्जियों का मिक्सचर तैयार किया था उसे हम इसमें सारा का सारा ऐड कर देंगे। तो इस तरह से सब्जियों को अगर आप चॉप करेंगे तो आपको सब्जियों का टेस्ट बहुत ही अच्छे से आएगा। आप चाहें तो इसे चॉपर में भी चॉप कर सकते हैं, लेकिन मिक्सिंग जार में चॉप करने से हमारी सब्जियां बहुत ही अच्छे से चॉप हो जाती हैं। तो इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे तो ताकि जार में जो लगी हुई सब्जियां हैं वो बिल्कुल भी वेस्ट नहीं हो। तो थोड़ा सा पानी डालेंगे, तकरीबन एक चौथाई कप जितना, और इसे डालकर हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए सारी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो यहाँ पर हमारा ये मिक्सचर रेडी हो चुका है, लेकिन इसमें थोड़े से स्पाइस ऐड करेंगे ताकि हमारा नाश्ता और भी ज़्यादा टेस्टी लगे। तो सबसे पहले हम इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच जितना साबुत जीरा। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर, तकरीबन एक चौथाई चम्मच। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा ब्लैक सॉल्ट। इससे हमारे नाश्ते में बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा और डाइजेशन के लिए भी काफ़ी अच्छी होती है। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे कलर के लिए एक चौथाई चम्मच जितना हल्दी पाउडर और थोड़ी सी रेड चिली फ्लेक्स। अगर आपकी हरी मिर्च बहुत ज़्यादा तीखी है तो आप रेड चिली फ्लेक्स को स्किप भी कर सकते हैं। तो सारी चीज़ों को ऐड करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी फ्रेश बारीक कटी हुई हरी धनिया और इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने बहुत ही मिनिमल स्पाइस का इसमें इस्तेमाल किया है ताकि सब्जियों का टेस्ट भी बहुत ही अच्छे से आए। तो देखिए कुछ इस तरह का बैटर हमें बनाकर तैयार कर लेना है, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं और बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं। तो बैटर बनकर रेडी हो चुका है। तो अब फटाफट से अपने नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं।
तो नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले एक नॉन स्टिक पैन ले लेंगे और उसमें हम डालेंगे दो से तीन चम्मच के करीब ऑयल और ऑयल को हम पैन के चारों तरफ अच्छे से फैलाएंगे ताकि ये अच्छे से लग जाए पैन के चारों तरफ और इससे हमारा जो नाश्ता है वो बिल्कुल भी पैन पे चिपकेगा नहीं। तो पैन को हम हल्का सा गर्म कर लेंगे। उसके बाद हम इस तरह से महीन वाली राई को चारों तरफ पैन के स्प्रिंकल कर देंगे। साथ ही हम इसी तरह से सफ़ेद तिल भी थोड़ी सी स्प्रिंकल करेंगे। तो दोनों ही चीज़ों को हम अच्छे से चटकने देंगे। जैसे ही अच्छे से चटकने लगेगी तब अपने नाश्ते को हम बनाना स्टार्ट करेंगे। गैस की फ्लेम हम मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पर ही इस नाश्ते को पकाएंगे। तो यहाँ पर आधा चम्मच बैटर हम इस तरह से एक साइड में पोर करेंगे और इसे हम इस तरह से छोटे-छोटे पैन केक का शेप दे देंगे। आप चाहें तो एक बड़ा सा भी पैन केक इससे बना सकते हैं, लेकिन छोटे-छोटे बनाएंगे तो ये बहुत ही जल्दी कुक हो जाएंगे और देखने में भी बहुत ज़्यादा अच्छे लगेंगे। अच्छे से शेप देने के बाद हम इसके ऊपर फिर से राई और तिल को अच्छे से स्प्रिंकल कर देंगे ताकि ऊपर भी इसमें अच्छा सा टेस्ट आए इन दोनों ही चीज़ों का। तो अब इसे हम अच्छे से कुक होने देंगे। तो एक बार में जितना पैन में आए उतने ही नाश्ते को आपको बनाना है। तो यहाँ पर हमने तीन नाश्ते को बनाया है। तो जैसे ये एक साइड से अच्छे से कुक हो जाएगा, आप देखेंगे ये बहुत ही ईजिली रिमूव हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए अब इसे हम इस तरह से पलट देंगे और पलट करके दूसरी साइड भी अच्छे से कुक होने देंगे। और यहाँ पर बहुत ज़्यादा तेल ये अब्जॉर्ब नहीं करता है। जितना भी तेल आप डालेंगे आप देखेंगे ये पैन के चारों तरफ अच्छे से लगा रहेगा, बिल्कुल भी ऑयल को अब्जॉर्ब नहीं करता है क्योंकि हमने इसके अंदर कोई भी बेकिंग सोडा या फिर इनो वगैरह का इस्तेमाल नहीं किया है। तो इस तरह से दोनों साइड में हम इसे अच्छे से क्रिस्पी और गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएंगे ताकि हमारा नाश्ता बहुत ही अच्छे से क्रिस्पी हो जाए और खाने में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगे। तो जब आपको लगे कि ये दोनों साइड से काफ़ी अच्छे से क्रिस्पी हो गया है तब आपको इसे गर्मा गर्म सर्व कर लेना है। तो देखिए झटपट बनने वाली रेसिपी है और मात्र एक कप सूजी से हमारा ये हेल्दी सा नाश्ता बनकर रेडी हो जाता है। तो इसी तरह से आपको दूसरी टाइम भी इस नाश्ते को बनाना है। तो फ्रेंड इस नाश्ते को बनाते समय सिर्फ आपको एक बात का ध्यान रखना है कि इसे आपको बहुत ज़्यादा जल्दी क्विक से पलटना नहीं है। जब तक ये अच्छे से कुक नहीं हो जाता, ऊपर से अच्छे से ड्राई नहीं हो जाता, तब तक आपको इसे बिल्कुल भी टच नहीं करना है। जब ये ऊपर से अच्छे से ड्राई हो जाएगा और पैन को अच्छे से छोड़ देगा तभी आपको इसे पलटना है। तो देखिए एकदम ड्राई होने के बाद आप इसे जितना मर्जी चाहे उतना पलट सकते हैं, लेकिन आपको इसको शुरुआत में बिल्कुल भी टच नहीं करना है जब तक ये अच्छे से कुक नहीं हो जाता। तो देखिए यहाँ पर हमारा दूसरा बैच भी बनकर तैयार हो चुका है और बहुत ही झटपट बनने वाली रेसिपी है। तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और हमें कमेंट में बताइएगा कि आपको हमारी आज की रेसिपी कैसी लगी। तो फ्रेंड यहाँ पर हमारा ये सूजी का बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी नाश्ता बनकर रेडी हो चुका है। इसे हमने टमाटो चटनी के साथ सर्व किया है जो कि बहुत ही ज़्यादा इजी रेसिपी है टमाटो चटनी की भी। और देखिए कितना अच्छे से सॉफ्टली ये कुक हो चुका है। इसमें किसी तरह के फर्मेंटेशन की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो बहुत ही रिच और हाई प्रोटीन डाइट है। तो जो लोग डाइटिंग कर रहे हैं वो लोग भी इस नाश्ते को खा सकते हैं। तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और हमें कमेंट में बताइएगा कि आपको हमारी आज की रेसिपी कैसी लगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही नई मज़ेदार रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye bye and take care and thanks for watching.